Azad IAS Academy के बृहद प्लेटफॉर्म पे सभी छात्रों का बहुत बहुत स्वागत है। परीक्षा का दौर प्रारंभ हो चुका है और निश्चित तौर पे वर्ष 2021 के जून माह में दो बड़ी परीक्षाएँ हैं। पहली परीक्षा है आपकी आईएएस का प्रीलिम्स एग्जाम, 27 जून की डेट है इसकी, और दूसरा है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित होने वाली यूपीपीसीएस प्रीलिम्स एग्जाम। ये दो बड़ी परीक्षाएँ हैं जिसकी डेट आपकी 13 जून की है। नोटिफिकेशन आ चुका है, आईएएस का नोटिफिकेशन जल्द आ जाएगा। दरअसल कोरोना काल में बहुत सारे अभ्यर्थियों के आ, जो एक अटेम्प्ट अतिरिक्त उन्हें मिलना चाहिए, बहुत सारे छात्र एग्जाम नहीं दे पाए थे, तो मामला भी सुप्रीम कोर्ट में है। लेकिन आयोग ने ये कह दिया है, यूपीएससी ने ये बोल दिया है कि आप लोगों का एग्ज़ाम नियत समय में होगा, नोटिफिकेशन है, आ जाएगा जल्दी, ठीक है। तो शायद अतिरिक्त मौका मिलेगा जो कोरोना काल पे जिन छात्रों की जो ओवर एज हो गए हैं या फिर तो एक अतिरिक्त मौका, बहुत सारे बच्चे एग्ज़ाम नहीं दे पाए थे, तो उनके लिए वो पूरा प्रयास चल रहा है सुप्रीम कोर्ट में, जल्द हो जाएगा। तो अब बात करते हैं अंतिम समय में आप लोगों की, निश्चित तौर पे आप लोग भी अब तैयारी के एक बड़े स्तर पे लगे होंगे और लगातार आप लोगों की डिमांड थी, मांग थी, तो इस अंतिम समय में हम भी एक व्यापक तैयारी के लिए आप लोगों के साथ उपस्थित होंगे, पूरा संस्थान आपके साथ लगेगा। IAS Prelims Exam 2021 का क्रैश कोर्स प्रारंभ करने जा रहे हैं हम। तीन फॉर्मेट में होगा। बहुत सारे बच्चे हैं जो जॉब कर रहे हैं तो उनको कुछ समस्याएं हैं, तो इसलिए हमने इसे तीन फॉर्मेट में रखा है। पहला है, आप लोग चाहें तो संस्थान आ सकते हैं। Azad IAS Academy गाजियाबाद में है, यहाँ पे ऑफलाइन क्लासेस संचालित हो रही हैं, तो एक मार्च से क्लासेस चालू होंगी, उससे पहले ही आपको आना होगा। Registration अभी ओपन है, कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, क्या प्रक्रिया है, सारी चीज़ें आपको बता रहा हूँ मैं, ठीक है। ये पूरी तरीके से 90 दिन की अवधि, यानी मार्च, अप्रैल और मई, इन 90 दिन की अवधि के लिए पूरा कोर्स हमने डिज़ाइन किया है। एक बड़े स्तर का पूरे सभी पाठ्यक्रम का एक रिवीजन कोर्स होगा, जिसमें करंट अफेयर्स भी है, सी सेट भी है, ठीक है। आपका जनरल स्टडी का पेपर भी है, करंट अफेयर्स भी है, सी सेट है। ये एक रिवीजन सीरीज होगी। अंतिम समय में 90 दिनों में हम व्यापक रिवीजन करने जा रहे हैं। साथ ही इसमें पाँच टेस्ट भी रहेंगे, तो ये भी इसके साथ ही सम्मिलित है। पाँच टेस्ट प्लस एक बड़े स्तर का रिवीजन, ठीक है। और टेस्ट सीरीज भी एक पूरी जो आएगी, टेस्ट सीरीज के बारे में जानकारी आपको मिल जाएगी। लेकिन आपको यहाँ पर मैं आपको जानकारी देने आया हूँ 90 दिनों में संपूर्ण पाठ्यक्रम का व्यापक रिवीजन, दोनों का, आईएएस का और यूपीपीएससी का, दोनों के लिए पूरा का पूरा कार्यक्रम है। अब देखिए, रजिस्ट्रेशन आपके ओपन हो चुके हैं। अब आपको कैसे क्या-क्या करना है, देखो पाठ्यक्रम के स्तर पर देखें तो दोनों का पाठ्यक्रम बिल्कुल सेम हो चुका है, प्री का और मेंस का, दोनों का अंतर सिर्फ इतना है, प्रश्नों के पूछने में बहुत सारा अंतर है। यूपीएससी में तथ्यात्मक के साथ साथ विश्लेषणात्मक प्रश्न ज़्यादा रहते हैं, और यूपीपीएससी की बात करें तो यूपीपीएससी में जो है तथ्यात्मकों की संख्या भी ज़्यादा होती है, विश्लेषणात्मक भी अब पूछना प्रारंभ हो गया है। माइनस मार्किंग दोनों में है। आईएएस एग्जाम में आपके 100 क्वेश्चन आते हैं, यहाँ पर 150 क्वेश्चन आते हैं। करंट अफेयर्स का स्तर दोनों का अलग अलग है, तो इसीलिए हमने दोनों को अलग अलग तरीके से ही लेकर चलेंगे, कोई यहाँ पे ज़्यादा परेशान नहीं होना आप लोगों को। यूपी वाले में उत्तर प्रदेश का भी हमें अलग से समग्र अध्ययन करना है, यूपी भी हमें पूरा पढ़ना है, ठीक है। तो अब ये जो मार्च का महीना है, यहाँ से अभी एक बड़ी तैयारी की तरफ आप बढ़ेंगे संस्थान के साथ जुड़ करके। रजिस्ट्रेशन प्रारंभ है, आपके 28 फरवरी तक रजिस्ट्रेशन होंगे। इसके बाद 1 मार्च से ओरिएंटेशन के सेशन के साथ क्लास प्रारंभ हो जाएगी। आप सभी हमारे साथ जुड़ सकते हैं, बहुत न्यूनतम शुल्क रखी गई है। इसके लिए दो काम करने हैं आपको। सबसे पहला काम करना है Azad IAS Academy का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है। देखो, क्लासेस जो लोग जॉब कर रहे हैं उन्हें रिकॉर्डेड फॉर्म पे भी मिल जाएंगी। पहले तो लाइव क्लासेस होंगी, ये जितनी भी क्लासेस होंगी लाइव होंगी, यानी कि आप सभी के पास एक लिंक आएगी, उसमें लाइव क्लास होगी और निर्धारित समय के बाद वो लिंक एक्सपायर हो जाएगी, ठीक है। तो लाइव क्लास होगी जो बच्चे लाइव करना चाहते हैं, ठीक है। इसके बाद पूरा शेड्यूल रहेगा और ऑफलाइन में भी वो क्लास चल रही होगी, वही क्लास लाइव ऑफलाइन में चल रही होगी और उसका रिकॉर्डेड वीडियो भी आप तक पहुंच जाएगा। रिकॉर्डेड वीडियो भी हम आपको भेज देंगे, ठीक है। तो जो जॉब में है बच्चे उनको भी कोई दिक्कत नहीं लेनी, क्योंकि बहुत ज़्यादा संख्या में छात्र यही समस्या लगातार आ रही, क्योंकि एक प्रॉपर शेड्यूल नहीं फॉलो कर सकते। जो शेड्यूल फॉलो करना चाहते हो शेड्यूल भी फॉलो कर सकते हैं, शेड्यूल की लिंक भी आएगी, मतलब एक आपका टाइमिंग रहेगा और 11 बजे से लेकर 3 बजे के बीच में क्लास होंगी, ठीक है। दो सेशन होंगे, जीएस की से हम शुरुआत करेंगे, फिर बीच में सी सेट की मैथ रीजनिंग की भी क्लास होगी। सब्जेक्ट सारे कराए जाएंगे आपका, पॉलिटी, हिस्ट्री, इकोनॉमी, आपका जनरल साइंस में जो तीनों टॉपिक हैं, बायो, केमिस्ट्री, फिजिक्स से तीनों हम कराएंगे, कुछ भी नहीं छूटेगा। साइंस टेक का भी टॉपिक रहेगा, ये भी ध्यान रखिएगा। साइंस टेक चूंकि एक अपने आप में बड़ा टॉपिक है। हिस्ट्री कंप्लीट होगा, कुछ भी हिस्ट्री में नहीं छोड़ेंगे, एंशिएंट, मेडिवल, मॉडर्न, ठीक है। तो एक बड़े स्तर का आपको रिवीजन हम कराने जा रहे हैं। इन्वायरमेंट की क्लास भी होंगी, सेंसस की क्लास भी होंगी, फैक्चुअल जितना भी होगा और करंट अफेयर्स भी होगा। ए टू जेड कुछ भी नहीं बचने वाला। बड़े स्तर का रिवीजन इस अंतिम समय में आप करेंगे और हर एक सब्जेक्ट को हम लोग यहाँ पे करवाने का प्रयास करेंगे, ठीक है। तो सभी छात्र जो आ, हमारे साथ क्रैश कोर्स में जुड़ना चाहते हो, क्योंकि प्रारंभिक पाँच सौ छात्रों के लिए हमने शुल्क बहुत कम रखी है, बहुत न्यूनतम रखी है। अब इसके लिए तरीका कुछ नहीं है, आपको Azad IAS Academy का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है। मैं आपको दिखा देता हूँ, दो एप्लीकेशन है दोनों। यदि आप IAS exam को लेकर तैयार होना चाहते हैं तो Azad IAS, क्योंकि आमतौर पे बच्चे जो है आ, आ, बच्चों के साथ दिक्कत यह है कि बच्चे प्रयास यही करते हैं कि वो IAS exam दें और यूपी का भी एग्ज़ाम दें, दोनों चीज़ें होती हैं। तो आपको निश्चिंत रहना है, कोई दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पर आप देखेंगे ये है Azad IAS Academy का एप्लीकेशन, आप लोग इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। ये है आपका Azad IAS Academy का एप्लीकेशन, इसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, कमेंट सेक्शन में भी लिंक मिल जाएगी। आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए। ये आपका एंड्रॉयड ऐप है। तो इस एप्लीकेशन में जाएंगे, जैसे ही आप इस एप्लीकेशन में जाएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे, मैं आपको दिखा देता हूँ, स्टोर वाला सेक्शन है और स्टोर वाले सेक्शन में ये लगा हुआ है आपका IAS exam crash course, यहाँ पे लिंक लगी हुई है, IAS exam crash course. बहुत सारे छात्र फीस के बारे में पूछ रहे थे। इसकी न्यूनतम शुल्क रखी गई है मात्र तीन हज़ार रुपये इसकी शुल्क है पूरे सिलेबस की केवल, लेकिन ये शुरुआती पाँच सौ बच्चे के लिए होगी, इसके बाद शुल्क बढ़ जाएगी। ठीक है, जैसे ही पाँच सौ बच्चे इसमें जुड़ जाएंगे, काफ़ी बड़ी संख्या में छात्र जुड़ भी चुके हैं जैसे ही, तो शुरुआती पाँच सौ बच्चों के लिए सिर्फ तीन हज़ार शुल्क हमने रखी है। आप सभी का स्वागत होगा, आप लोग आ सकते हैं, इसमें जुड़ सकते हैं। इसमें आपकी कंप्लीट लाइव क्लासेस होंगी और आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी किसी भी छात्र को। ए टू जेड आसानी से पूरी क्लास होगी, साथ साथ डाउट सेशन भी हम क्लियर करते जाएंगे, कोई भी डाउट भी नहीं रहेगा आपका। ठीक है, तो यदि व्यवस्थित रणनीतिक तैयारी आपको करना है इन नब्बे दिनों में तो संस्थान के साथ जुड़ जाइए। मैं आपको फिर से एक बार बता देता हूँ, बहुत सिंपल प्रोसेस है। ये एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पे, Azad IAS Academy unit of Azad group. IAS और यूपीपीएससी इन दोनों बैच के बच्चों के लिए है ये। आईएएस और यूपीपीएससी के बच्चे, कुछ बच्चे आज़ाद यूपीपीएससी एकेडमी ऐप में हैं जो यूपी के लिए हैं, वहाँ पे भी वो क्लास आपको पहुँचेगी। तो यूपी वाले बच्चे यूपीपीएससी एकेडमी, क्योंकि जानकारी मैंने दी थी, तो यूपीपीएससी ऐप के थ्रू भी आप क्लास ले सकते हैं, वहाँ पे यूपी का केवल मिलेगा, लेकिन आईएएस और यूपीपीएससी दोनों के क्लासेज आपकी यहाँ पर Azad IAS Academy मिल जाएगी। संस्थान के ये ऐप है, संस्थान द्वारा संचालित है। ठीक है, उसको लेकर के किसी तरीके का डाउट नहीं होना चाहिए आपको। यूपी के छात्र यूपीपीएससी और Azad IAS Academy में आईएएस के छात्र जितने भी हैं, यूपी के छात्र भी इसमें इनरोल हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। तो ये है Azad IAS Academy का एप्लीकेशन है, डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद इसे आप ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद नीचे देखिए स्टोर वाला सेक्शन है, स्टोर वाला सेक्शन या होम स्क्रीन में ही आपको ये, ये कोर्स मिल जाएगा आईएएस एग्जाम का। आप देख सकते हैं ये है आईएएस एग्जाम, यहाँ पे लिखा हुआ है क्रैश कोर्स। ठीक है, और यहाँ पे यूपी का भी बच्चा जुड़ सकता है, कोई दिक्कत नहीं किसी को भी। ठीक है, आसानी से आप यहाँ पे जुड़ेंगे। न्यूनतम शुल्क है आपकी तीन हज़ार रुपये, शुरुआती पाँच सौ बच्चों के लिए लिमिटेड। और जो छात्र ऑफलाइन आना चाहते हैं संस्था में तीन महीने के लिए आकर के ऑफलाइन पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एक मार्च से पहले आ जाना है क्योंकि एक मार्च से क्लास चालू हो जाएगी और किसी तरीके की कोई दिक्कत नहीं होगी आप लोगों को। तो आपका ये प्रारंभ हो गया। ठीक है, क्रैश कोर्स है, मई तक में हम पूरा कोर्स कंप्लीट कर देंगे। साथ ही आपको टेस्ट सीरीज भी पाँच मिलेंगे इसके साथ, पांच टेस्ट सीरीज इसी के साथ हैं और इसके अतिरिक्त जो अन्य टेस्ट सीरीज होंगी वो आपको बहुत न्यूनतम शुल्क में उपलब्ध कराई जाएंगी। पैंतीस सेट के आसपास हम करवाएंगे। ठीक है, यूपी की टेस्ट सीरीज अलग होगी और आईएएस की टेस्ट सीरीज अलग होगी। तो अंतिम दौर पे आप हमारे साथ फास्ट ट्रैक रिवीजन करना चाहते हैं, क्विक रिवीजन करना चाहते हैं, तो आप सभी का मोस्ट welcome है। Azad IAS Academy का एप्लीकेशन डाउनलोड करिए और आकर के वहाँ पर अपने आप को रजिस्टर्ड कर लीजिए। शुरुआती पाँच सौ बच्चों के लिए ही ये फीस है, ये ध्यान रखिएगा। इसके बाद ये जस्ट डबल हो जाएगी, इसलिए आप लोग ज़रूर जुड़ जाइएगा। ठीक है, तो ये सूचना, ये जानकारी आपको देनी थी। आप में से जो छात्र जॉब कर रहे हैं उनका डाउट है कि क्लास जैसे एक शेड्यूल्ड है, तो शेड्यूल के बाद उसको रिकॉर्डेड फॉर्म पे एक दिन के बाद वो आपको मिल जाएगी, मतलब रेगुलर आपको रिकॉर्डेड फॉर्म पे क्लास मिलती रहेगी, तो उसको लेकर ज़्यादा परेशान नहीं होना। रिकॉर्डेड क्लास भी हम उपलब्ध करा देंगे आपको, रिकॉर्डेड क्लास भी आपको मिल जाएगी, साथ ही आपको ये लिंक भी मिल जाएगी। दोनों चीज़ें हैं, तो यहाँ पे ये दोनों कोई इसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है।
छात्र इसमें मार्च तक में ज़रूर जुड़ जाइएगा। मार्च मतलब एक मार्च से पहले ज़रूर जुड़ जाइएगा। एक मार्च से हम क्लास चालू करेंगे। पूरा शेड्यूल आपको जैसे जैसे सब्जेक्ट का है सारी चीज़ें अब आने वाले एक दो वीडियो में आपको मिल जाएगा पूरा शेड्यूल। और फरवरी में आप लोग जुड़ करके पूरी तरीके से तैयारी अपनी बना लीजिए, कमर कस लीजिएगा। बड़े स्तर की तैयारी करने जा रहे हैं। एक एक सब्जेक्ट को रिवाइज़ करते जाएंगे और एक एक सब्जेक्ट से बारीक से बारीक डाउट जो आपका होगा वो भी क्लियर होगा। पीटी इस बार का नहीं छोड़ेंगे, इस बार के पीटी को बिल्कुल पूरी मेहनत और पूरी परिश्रम के साथ क्वालिफाई और क्लियर आपको करना है। संस्थान आपके साथ है, हमेशा रहेगा और कभी भी आपसे हम दूर ना हुए ना होंगे। ठीक है, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। ऐप की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाइए वहाँ से ऐप को डाउनलोड कर लीजिए या फिर गूगल प्ले स्टोर पे जाइए, वहाँ पे सर्च करिए Azad IAS Academy, app मिल जाएगा और बैच ज्वाइन कर लीजिए जितनी जल्दी से जल्दी हो सके, और अपने दोस्तों को बताइए ताकि एक बड़ा कंपटीशन रहे, ज़्यादा से ज़्यादा छात्र जुड़ सके। धन्यवाद।